2008 से लटके बीमा संशोधन बिल और एनडीए के जमाने से लटके 9 साल पुराने पेंशन नियामक बिल को गुरुवार को मंजूरी दे दी गई। अब बीमा और पेंशन में 49% एफडीआई आने का रास्ता साफ हो गया है। इसके साथ ही सरकार ने यह भी बता दिया कि सुधारों की गाड़ी अब किसी कीमत पर रुकने वाली नहीं है।
सुधारों पर एक कदम और आगे बढ़ी सरकार। कैबिनेट में फैसला, बीमा और पेंशन में विदेशी निवेश बढ़ाने को मिली मंजूरी। कैबिनेट की बैठक में इंश्योरेंस में एफडीआई की मौजूदा सीमा 26% से बढ़ाकर 49% कर दी गई, जबकि बीजेपी नेता यशवंत सिन्हा की अगुवाई वाली संसदीय समिति ने इंश्योरेंस सेक्टर में विदेशी निवेश को 26% पर ही रखने का सुझाव दिया था।
Cabinet approved the official amendments to the Insurance Laws Amendment Bill 2008. This bill was introduced in 2008. It was referred to the Standing Committee. The Standing Committee has made a number of recommendations. We have accepted those recommendations and the official amendments are being moved. I must, however, point out that in one recommendation, the Standing Committee recommended that we retain the FDI cap as 26%. We think that the FDI cap should be raised to 49%.
Pension फंडों में भी बीमा के बराबर विदेशी निवेश को मंजूरी दी गई है। जितना विदेशी निवेश बीमा के लिए संसद में पास होगा, पेंशन में भी उतना ही विदेशी निवेश होगा।
Cabinet also approved the official amendments to the Pension Fund Regulatory and Development Authority Bill. There were 5 key recommendations made by the Standing Committee. All 5 have been accepted. So we hope that this bill also will be passed in the ensuing session. If the insurance bill passes with 49%, the pension also will be 49%.
सरकार को संसद में अपनी ताकत का अंदाजा है, इसलिए चिदम्बरम बार बार सुलह और बातचीत जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते रहे। मतलब साफ है कि कैबिनेट का फैसला अभी अंतिम नहीं है, विपक्ष अपनी राय रख सकता है।
सरकार साफ संकेत दे रही है कि आर्थिक सुधार के मोर्चे पर बड़े फैसले लेने का दौर आगे भी जारी रहेगा, लेकिन विपक्ष भी हार मानने को तैयार नहीं है।
सरकार ये निर्णय किसको खुश करने के लिए कर रही है? देश की जनता के कमिटमेंट के प्रति कमिटमेंट है या विदेशी कंपनियों और विदेशी बाजार माफियाओं के प्रति कमिटमेंट इस सरकार का है?
Do not have an universal social security network in India. In such a situation, you can't allow the lifelong savings of the employees, workers, the working people to a risk. And it is nothing but gamble.
Seems that the government is unrelenting in taking anti-people measures. The Trinamool will oppose all these measures unrelentingly.
इससे पहले 14 सितंबर को सरकार ने मल्टी ब्रांड रिटेल में 51% एफडीआई को मंजूरी दे दी थी। बीमा और पेंशन में विदेशी निवेश को कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद सरकार को इसे संसद से भी पास कराना होगा, जो आसान काम नहीं होगा। इस मुद्दे पर विपक्ष के साथ सरकार के कई घटक दल भी विरोध करेंगे। समय के लिए दिल्ली से ऋषिकेश और मृगांक प्रभाकर के साथ अजीत प्रताप सिंह।